पूरे जमु कश्मीर के अंदर अपने वरकरों के साथ मिलकर इस समय बड़े पैमाने पर हमारा महा जंद संपरक अवियान शुरू हुआ है जम्मू के साथ-साथ कश्मीर घाटी में भी भारतिय जनता पार्टी बड़ी तेजी से मजबूत हो रही है भारतिय जनता पार्टी के कारेकरता पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर बढ़ चड़ कर काम कर रहे है पिछले दिनों कश्मीर घाटी के अंदर जो आतंग की घटनाएं हुई भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं को यहां निशाना बनाने की साजशें हुई, कोशिशें हुई भारतिय जनता पार्टी के खिलाफ एक शड्यंत्र कुछ शरार्ती लोग कर रहे हैं, लेकिन भारतिय जनता पार्टी का हर कारेकरता एक मजबूत सिपाही, एक सैमी की तरह काम करता है, आतंगवादियों की, अलगवादियों की, और देश दुश्मन ताकतों की किसी भी से भारत ये जनता पार्टी का करेकरता घबराने वाला नहीं है पहले से भी और अधिक ताकत के साथ हम कश्मीर घाटी के अंदर अपना कारे विस्तार करेंगे पार्टी को मजबूती देंगे हमारा मिशन है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास हम सबको साथ लेके चले हम चाहते हैं कि लोगों के साथ इंसाफ हो सब को उनका हक मिले किसी के साथ ना इंसाफ ही ना हो अमन चैन और भाईचारा पूरे जमू कश्मीर के अंदर हो इसको लेकर भारत यह जनता पार्टी काम कर रही है गुपकार गडवन्दन के जितने भी नेता है वो कश्मीर को आस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं गुपकार गडवन्दन के नेता चाहते हैं कि कश्मीर के अंदर हालात खराब हो गुपकार के नेताओं की ये साजश है कि यहां भी तालीबान के जैसे उपद्रव कश्मीर में मचे वो हम किसी सूरत में भी इस परकार की साजशे हम बरदाश नहीं करेंगे हमने पहले भी आतंकवादियों का सफाया हमारी भादूर सेना और जमुकश्मीर पुलिस ने किया है आगे भी इस परकार के जो भी शडियंत्र आतंकियों के होंगे उनको निस्ते नाबूत किया जाएगा गुपकार गडवनन के कुछ नेता जिसमें मैडम महबूबा मुफ्ती जी भी है ये सब एक बहुत बड़ा शडियंत्र कश्मीर के खिलाफ कर रहे हैं बार बार भड़कव बयान देकर तोड़ने की राजनीती करके लाशूं पर राजनीती करने की साजश कर रहे हैं बार बार बड़कव बयान देकर तोड़ने की राजनीती करके लाशूं पर राजनीती करने की साजश कर रहे हैं तालीबान हो, अलकाइदा हो, लशकर हो, जेश हो, हिज्बल हो हमने ये पहले भी देखे हैं, इनसे कोई डरने वाला नहीं है कश्मीर का बच्चा बच्चा हिंदुस्तानी है कश्मीर का हर बच्चा बच्चा देश वगत है उसके दिल में हुबल वतनी का जजबा है कश्मीरी सचे हिंदुस्तानी है वतन परस्थ है कश्मीरियों ने हमेशा मलक की हिफाज़त किया तिरंगा जंडा बुलंद किया है महभूबा मुफ्ती से किसी को साटिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है ना ही गुपकार गड़बंदन के नेताउं से किसी को यहां साटिफिकेट लेने की जरूरत है कश्मीर का बच्चा बच्चा हिंदुस्तानी है कश्मीरियوں ने पहले भी हिंदोस्तान के लिए कुरबानिया दी है और कश्मीरी आगे भी मजबूती के साथ हिंदोस्तान के साथ खड़ा है ये आतंकवाद, अलगावाद की राजनीती नहीं चलेगी लाशों पर राजनीती नहीं चलेगी तालिबान का डर दिखाओ किसी और को गुपकार के नेताओं को गलत वहमी होगी हिंदुस्तान एक ताकतवर देश है और हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब नरेंदर मोधी साहब है कोई जो बाइडन हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नहीं है और आज तक development कहा रही है development होगी development कहा है अगर आप ब्राउंड लिवल पर देखे हैं बहुत बड़े पेमाने पर development हुई है आप देखें मोधी सरकार ने जमू कश्मीर के अंदर पंचाइती राज यहां लाया आज यहां जिला परिश्ट बनी है ब्लाक समीतियों का गटन दो-दो एम्स बन रहे हैं Central Universities बन रही हैं IIM, IIT बन रहे हैं गाओं-गाओं में सडकें, स्कूल, कॉलिजिस, हॉस्पिटल्स बन रहे हैं फ्लाई ओवर्स, टेनल्स बन रहे हैं गाओं-गाओं के अंदर जल-जीवन, मिशन से कारे आगे बढ़ रहा है टूरिजम सेक्टर में अर्भू खरभू रुपया सेंटर गवर्मेंट ने दिया है ये सारा काम डवलिमेंट के लिए है हम चाहते हैं कि ये सारा पैसा इमांदारी के साथ लगे अब जिन लोगों ने सतर साल हकूमत में रहकर डवलिमेंट की नहीं आज जब development हो रही है आज जब मोदी सरकार सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास इस mission के साथ काम कर रही है तो गुपकार गडवन्दन के नेताओं को परिशानी और तकलीब हो रही है क्योंकि उनकी जमीन खिसक चुकी है और बाद ये कश्मीर के लोग भी आप पूर गडवन्दन के नेताओं की पाउं तले जमीन खिसक रही है इसलिए उनको तकलीब हो रही है वो कहते हैं कि स्टेट जब तक नहीं मिलेगी तो चुनाव नहीं लड़ेंगे सतर साल तो यहां स्टेट थी और स्टेट को बरबाद किसने किया इनी गुपकार गड़बंदन वालों ने जमू कश्मीर की स्टेट को भरबाद किया था सबसे जड़ा अगर मुकसान किसी ने किया वो बीजेपी है बीजेपी ने खाली बादे किये और ग्राउंड सते पे कोई काम ने किया भारतिये जनता पाटी ने सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास इस मिशन के साथ काम किया है और भारतिये जनता पाटी खिद्मते खलक करती है गरीबूं जईफूं दर्दमंदूं की मदद करती है गरीब लोगों को मोधी साब ने 5-5 लाग हेल्थ कार्ड दिये गरीब लोगों को कोविड के अंदर मुफ़त राशन दिया मुफ़त वेक्सिनेशन हो रही है गरीब लोगों को किसानों के खाते में 6-6 हजार रुपया मोधी साब ने दिया लेकिन गुपकार वालों को तकलीव यह हो रही है जब यह सरकार में थे इन्हों ने किया कुछ नहीं और आज जब यह सरकार से सत्ता से बाहर चले गए और इनकी जमीन खिसक गई लोगों ने जमू कश्मीर की आवाम ने इनको रिजेक्ट कर दिया, उस वकत इनको तक्रीब हो रही है सारी दुनिया जानती है कि यहां के नोजवानों को बरगला कर, यहां के नोजवानों को घुम्रा करके उनके परिवार से, उनके मता पिता से पैसे लेकर, खुरियत के नेताओं ने, यहां के नोजवानों को पाकिस्तान भेज़ दे थे, एमबी बीएस के लिए, और पाकिस्तान उनको आगे एमबी बीएस की ट्रेनिंग नहीं, आतंकवाद की ट्रेनिंग देता था, हमारे यहां लोगों के पैसे खाए, लोगों को ठागा जूट, फरेड और फराव, फरेव इनुने यहां रखाद किया, सुलम